प्यारे मित्रों, पतंजलि के योग को समझने के लिए सात छोटे छोटे हिस्सों में बांट लें। पहला कहलाता है कर्मयोग, अर्थात अपनी शारीरिक क्रियाओं के प्रति साक्षी होना। याद रखना, मूल सूत्र है साक्षी होना। किस चीज के हम साक्षी होते हैं उस पर निर्भर करता है वह योग की पद्धति क्या बन गई। दूसरी है तंत्र साधना, जिसमें हम अपनी इंद्रियों की संवेदनशीलता के प्रति साक्षी होते हैं। तीसरी है हठ योग की साधना। हठ का मतलब वैसा नहीं है जिद्दी होना, हठी होना। ये हम और ठम से शॉर्ट फॉर्म बना है, जिनका भावार्थ है बाईं और दाईं नाक से चलने वाली सांस। जब हम अपनी इन सांसों के प्रति सजग होते हैं तो हठ योग की साधना हो जाती है, सांसों के साक्षी। सांसों की माला में सिमरू में पी का नाम। चौथा भक्ति योग। हमारे हृदय में भावनाएँ हैं, अच्छी बुरी दोनों प्रकार की प्रकृति ने दी हैं। दुर्भावनाओं का जहर भी है, सद्भावनाओं का अमृत भी है। लेकिन हमें सागर मंथन करना होगा अपने इस भाव सागर में, ताकि विष को हम दूर कर सकें, अमृत को बचा सकें, और तब शुद्ध होकर हमारी प्रेम की क्षमता ही भक्ति और पराभक्ति बन जाती है। वही प्रीति जो बाहर व्यक्तियों से लगी थी, वस्तुओं से लगी थी, परिस्थितियों से लगी थी, वह समष्टि के प्रति संलग्न हो जाती है। सारे अस्तित्व से हम प्रेमपूर्ण हो जाते हैं। वह भक्ति की भावदशा है। उसके बाद आता है ज्ञान योग। यहां ज्ञान से अर्थ हमारे मन में जो स्मृति है, विचारों का संग्रह है, कल्पनाएँ हैं, धारणाएँ हैं, जो कुछ भी मन में है जिसको हम ज्ञान कहते हैं, उसके प्रति होशपूर्ण होना, उसके दृष्टा बनना, उसको दूर से ऐसे देखें जैसे किसी और को देख रहे हैं। एक अंतराल, एक गैप निर्मित हो जाए बीच में, तब हम अपने स्वयं के चैतन्य स्वरूप का अनुभव कर पाते हैं। पतंजलि का योग शास्त्र शुरुआत ही यहीं से होता है। दृष्टा भाव में रमना योग है, मन की समाप्ति योग है। तो साधारणतः लोग जो समझते हैं ज्ञान योग से कि खूब किताबों का अध्ययन मनन करना, तर्क वितर्क करना, वाद विवाद करना, कंठस्थ कर लेना, वह ज्ञान योग नहीं है।
मन के दृष्टा बनना, यह ज्ञान योग है। तो पाँच प्रकार के लोग हैं दुनिया में मोटे मोटे तौर पर। एक कर्मठ किस्म के, दूसरे भोगी प्रवृत्ति के, तीसरे साहसी प्रवृत्ति के, चौथे भावुक किस्म के और पांचवें बुद्धिजीवी किस्म के। तो जो हमारा मुख्य प्रकार है, वही हमारे लिए प्रभु में प्रवेश का द्वार बनेगा। अक्सर हम कहते हैं कि हमारा वीक पॉइंट है। कोई आदमी स्वाद के प्रति बड़ा लोलुप है, वो कहता है ये मेरी कमजोरी है। जो हमारा कमजोर पॉइंट है वही हमारा सबसे शक्तिशाली पॉइंट बन सकता है, क्योंकि उसी के माध्यम से हम परमात्मा के मंदिर में प्रवेश कर सकते हैं। तो भूल जाएँ इस बात को कि हमारा कोई वीक पॉइंट है। वो हमारा सशक्त द्वार है जिससे हम बहिर्मुखी हो रहे हैं, उसी दरवाजे से हम अंतर्मुखी हो पाएँगे। सबसे आसानी से हम उसी में साधना कर पाएँगे। कोई विचारों से परेशान है, उसके लिए यही द्वार बनेगा, विचारों के साक्षी होना। कोई बहुत भावुक किस्म का है, भावना के ऊहा पोहे में उसकी उठापटक होती रहती है, उसके लिए यही द्वार बनेगा प्रभु में प्रवेश का। छठवां जो है राजयोग या ध्यान योग भी उसी को कहते हैं। इसमें पिछले पाँचों प्रकार के योगों का समन्वय है। अभी बहुत संक्षेप में कह रहा हूँ, फिर हम एक एक योग को विस्तार से समझेंगे। तो पाँचों प्रकार की जो विधियाँ हैं छठवें में समाहित हो जाती हैं। ओशो की किताब है ध्यान योग प्रथम और अंतिम मुक्ति। सब प्रकार की विधियाँ उसमें हैं, सब प्रकार के लोगों के काम आ सकती हैं। सातवां है सांख्य या सहज योग। इसमें सभी प्रकार की विधियों का निषेध है। तो छठवें में सब विधियों का स्वीकार है और सातवें में सबका इनकार है। सांख्यविद कहेंगे किसी विधि की जरूरत नहीं, साक्षी ही होना है तो सीधे साक्षी हो जाओ, इसमें किसी क्रियाकलाप और उठापटक की क्या जरूरत है, बस साक्षी हो रहो। उनकी बात भी बिल्कुल सही है। तो ये सात प्रकार के मुख्य योग हैं, हमारे सात चक्रों से संबंधित हैं। नीचे से ऊपर तक के सात चक्रों से एक एक योग संबंधित है। जिस व्यक्ति का जो चक्र अधिक सक्रिय है उसके लिए वही द्वार बनेगा।
कर्म के बारे में भगवान कृष्ण ने गीता में जो कहा है, राजसी, तामसी और सात्विक कर्म। इसमें जो सात्विक कर्म वाला व्यक्ति है, वह दृष्टा और साक्षी बन सकता है। तो कर्मयोग केवल उसी के लिए संभव है जो समता भाव में आ गया है, ना तो अति कर्मठ है, कुछ करने का पागलपन सवार है कि कुछ ना कुछ करते ही रहेंगे, शांत नहीं बैठ सकते, और ना आलसी है कि हमसे कुछ ना होगा, हमें आराम करने दो। ये दोनों प्रकार के लोग जो हैं, ये कर्मयोगी नहीं हो सकते। अक्सर सुनने में ऐसा मिलता है जो लोग खूब कर्मठ हैं, वो कहते हैं हम तो कर्मयोगी हैं। वो कर्मयोगी नहीं है, वो बिल्कुल विक्षिप्त हैं। वो कुछ ना कुछ करेंगे ही करेंगे। छोटे छोटे बच्चे होते ना, जिन पे हम बीमारी का लेबल लगा देते हैं, ओवर एक्टिव चाइल्ड, है ना, वो शांत हो ही नहीं सकता। यहाँ से वहाँ भागेगा, वहाँ से दौड़ेगा, कुछ सामान पटकेगा, ये तोड़ा वो तोड़ा, किसी से लड़ने लगा, कुछ सामान उठा के फेंक दिया। जब तक नींद ना आ जाए वो बैठ नहीं सकता, कुछ ना कुछ करेगा। ऐसे लोग बड़े होकर फिर आतंकवादी बनेंगे, राजनेता बनेंगे। ये बड़ा उपद्रवी किस्म के लोग हैं। कुछ ना कुछ करना है। इसके ठीक विपरीत तामसी लोग हैं, वो कुछ करना ही नहीं चाहते। याद रखना, कामना उनके भीतर भी है, राजसी के भीतर भी कामनाएँ हैं, वासनाएँ हैं, लक्ष्य हैं, पाने हैं, और बड़ी ऊर्जा उसके पास है दौड़ने की। तामसी जो है, वासनाएँ उसके भीतर भी वैसी की वैसी हैं, लेकिन ऊर्जा नहीं है, ताकत नहीं है, शक्ति नहीं है, वो कुछ कर नहीं पाता। बिल्कुल मजबूरी में ही कुछ करना पड़ता है, वरना वो कुछ करने वाला नहीं। ये दोनों ही प्रकार के लोग अपने जीवन को नष्ट कर लेते हैं। ये दो अतियों पर हैं, दोनों ही ठीक नहीं हैं। एक मध्य मार्ग है, वही उचित है। आवश्यकता के अनुसार, परिस्थिति के अनुसार हमारे भीतर शक्ति का संचार हो और हम कर्म कर सकें, अपनी जिम्मेवारी निभा सकें, और जब जरूरत नहीं है तो हम विश्रामपूर्ण और शांत भी हो सकें। ऐसा व्यक्ति अपने कर्म का साक्षी बन सकता है। फिर भगवान कृष्ण उसमें और जोड़ देते हैं, फलाकांक्षा रहित। अब ये कठिन शर्त है। वो जो ओवर एक्टिव है वो बहुत ज्यादा फल की आकांक्षा से भरा है, ऐसा हो जाए वैसा हो जाए, ये पालूं वहाँ पहुँच जाऊँ, ये करके दिखाना है। वो फलाकांक्षा रहित नहीं हो सकता।
स्वर्ग में कल्प वृक्ष की कल्पना जिन लोगों ने की है, वे महा आलसी रहे होंगे कि कुछ करना ही ना पड़े, उस पेड़ के नीचे पड़े हैं, जो सोचो वो हो जाए। ये कोई ऋषि मुनियों की कल्पना नहीं है, याद रखना। ऋषि मुनि हम जिनको कहते हैं वो सम्यक होते हैं, वो सात्विक होते हैं। ये महा आलसी चाहते हैं कि प्रभु कुछ ऐसा इंतज़ाम हो कि हम कहें भूख लगी है और अचानक भोजन की थाली आ जाए, और हम कहें नींद आ रही है और अचानक गद्दा लग जाए, जो हम चाहें तुरंत हो जाए, हमें कुछ करना ना पड़े। याद रखना, ये वाली प्रवृत्ति भी हम सबके भीतर छुपी है। और दो प्रकार से लोगों ने कर्म से बचने की कोशिश की है। भारत के आलसियों ने संन्यास ले लिया और वे बड़े सम्मान और आदर के पात्र बन गए। वो थोड़ा सा भिक्षाटन वगैरह कर लेते हैं, नहीं तो लोग वहीं आके उनको चढ़ा जाते हैं, वो बस वो पड़े रहते हैं, है ना। मक्खी भी बैठी वो उड़ाएँगे भी नहीं, है ना, उनसे कुछ नहीं होता। इन लोगों को खूब आदर मिला, सम्मान मिला, वो पूजनीय हो गए। उन्होंने घर गृहस्थी त्याग दी, दुकान त्याग दी, खेती किसानी त्याग दी, सब छोड़ दिया। संन्यास की आड़ में उन्होंने अपने आलस्य को छिपा लिया। पश्चिम में दूसरे ढंग से उन्होंने यही चीज की। वहाँ विज्ञान और तकनीकी का विकास करके जो काम हमको करने पड़ते थे वो काम हमने मशीन को सौंप दिए। अब सारा काम मशीन करने लगी, धीरे धीरे सब कुछ ऑटोमेटिक हुआ जा रहा है। और एक दस बीस साल में वो समय आ जाएगा जहाँ मनुष्य को कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, सारा काम मशीनों से हो जाएगा। लेकिन याद रखना, इससे कोई समस्या नहीं सुलझ जाएगी। आदमी के भीतर कर्म की ऊर्जा है, वो करेगी क्या? वो कुछ उपद्रव करेंगे, कुछ झंझट खड़ी करेंगे, दंगा फसाद करेंगे, युद्ध करेंगे, कुछ तो करेंगे, लड़ाई झगड़ा कर लेंगे, सांप्रदायिक दंगा छेड़ दिया, कुछ तो करें। तो ये दोनों भी बचने के उपाय गलत हैं। हमें अपने भीतर टटोलना चाहिए और स्वयं ही एक सम्यकता की अवस्था निर्मित करनी चाहिए।